Hello friends, welcome to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम NET के पाठ्यक्रम में संकलित इकाई चार वैचारिक पृष्ठभूमि के अंतर्गत लोहिया दर्शन के विषय में जानेंगे एवं परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा करेंगे। तो आइए समझते हैं। डॉक्टर Ram Manohar Lohia का जन्म 23 मार्च 1910 को उत्तर प्रदेश के अकबरपुर अंबेडकर नगर जनपद नामक स्थान पर हुआ था। वह भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी, प्रखर चिंतक व समाजवादी नेता थे। इनके दार्शनिक चिंतन और सामाजिक विश्लेषण की विचार पद्धति में मार्क्सवाद, भारतीय परंपरा, गांधी जी के प्रयोग तथा उनके शोध निर्देशक वर्नर सुधाई, प्रसिद्ध जर्मन अर्थशास्त्र का प्रभाव स्पष्ट परिलक्षित किया जा सकता है। सन उन्नीस सौ सड़सठ के पूर्व सोशलिस्ट पार्टी की जो अनुगूंज हिंदुस्तान के राजनीतिक पटल पर थी, उसके पीछे डॉक्टर लोहिया का चिंतन, जनसंघर्ष तथा कार्य के प्रति अटूट निष्ठा और ईमानदारी थी। उन्होंने इन्होंने न केवल समाजवाद को भारतीय चिंतन की मूलधारा से जोड़ने का प्रयास किया, बल्कि उसे मूर्त रूप देने का भी भगीरथ प्रयास किया। आगे देखते हैं समाजवादी लोहिया। इन्होंने समाजवादी विचारधारा का विवेचन एशिया की विभिन्न समस्याओं को केंद्र में रखकर किया था। अपनी पुस्तक मार्क्स, गांधी तथा समस्याएं में समाजवाद संबंधी अपने विचारों को विस्तार से प्रस्तुत किया। इन्होंने गांधीवाद तथा मार्क्सवाद जैसी दो परस्पर विचारधाराओं के मध्य सूत्र का कार्य किया है। उन्हीं के शब्दों में गांधी तथा मार्क्स के पास सीखने के लिए बहुमूल्य कोश है। आगे देखते हैं। इन्होंने मार्क्स की द्वंद्वात्मक भौतिकवादी व्याख्या को अपनाया, किंतु मार्क्स के वर्ग संघर्ष के सिद्धांत को स्वीकार नहीं किया। वे वर्ग संघर्ष के सिद्धांत को अनावश्यक और असंगत मानते थे। उनके अनुसार मानवता दो विकल्पों के मध्य जूझती रही है, वर्ग और जाति। जाति और वर्ग में सतत संघर्ष चलता रहता है। यदि जाति दक्षिणपंथी और स्थायी शक्तियों का प्रतिनिधित्व करती है तो वर्ग सामाजिक गतिशीलता का। मानव इतिहास जाति और वर्ग के अंतर द्वंद्व की कहानी है। डॉक्टर लोहिया ने रूसी साम्यवाद की तीव्र भर्त्सना की है, जहां व्यक्तिगत स्वच्छंदता को औद्योगिक विकास के लिए कुचल दिया गया। उनकी मान्यता थी कि सत्य की विजय धूर्तता और छल छदम से नहीं हो सकती।
वे धर्म, दक्षिण पंथ तथा राजनीति को मिलाने के पक्षधर नहीं थे, क्योंकि इससे सांप्रदायिक सद्भाव में तनाव और कड़वाहट पैदा होती है। एशियाई सामाजिक व्यवस्था में नौकरशाही और विशेषज्ञों के बढ़ते हुए अनुचित प्रभाव से वे चिंतित थे। आगे देखते हैं। नवीन समाजवाद को स्थापित करना सरल नहीं था। उसके लिए वह कुछ सुधारों को अनिवार्य समझते थे, जिनमें विश्व संसद की स्थापना, पूरे विश्व के जीवन स्तर का सुधार तथा उद्योगों व बैंकों का राष्ट्रीयकरण आदि शामिल है। आगे देखते हैं। भारत में समाजवाद स्थापित करने का प्रयोजन। व्यक्ति की राजनीतिक स्वतंत्रता के लिए उन्होंने चौखंबा योजना प्रस्तुत की। इस योजना में उन्होंने राजनीतिक शक्तियों का विकेंद्रीकरण किया। चौखंबा योजना के अंतर्गत ग्राम, मंडल, प्रांत व केंद्र इन शक्तियों के विकेंद्रीकरण का सुझाव दिया। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया ने देश की मातृभाषा को प्रतिष्ठित करने के लिए भी अहम योगदान दिया। उन्होंने गरीबों एवं शोषितों को अपने अधिकारों की मांग के लिए मुखर किया। साथ ही उन्होंने पेट की समस्याओं को ही नहीं अपितु मन की समस्याओं को भी सुलझाने का प्रयास किया। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया को भारतीय सभ्यता व संस्कृति से अथाह प्रेम था। उनके संस्कारों में इसकी झलक विद्यमान थी। उनमें भारत की आध्यात्मिकता और पश्चिम की कार्य क्षमता का मिश्रण था। उनका नारा था, मानेंगे नहीं पर मरेंगे नहीं। वह अन्याय के विरुद्ध लड़ाई के प्रेरणा स्रोत हैं। वह पूरे विश्व में सकारात्मकता बदलाव के पक्षधर थे। उनका दर्शन विश्व शांति का दर्शन माना जाता है। निशस्त्रीकरण, विश्व विकास समिति, अंतर्राष्ट्रीयवाद, संयुक्त राष्ट्र संघ का पुनर्गठन और विश्व सरकार की उनकी योजनाएं उन्हें विश्व नागरिक नागरिक और उनके दर्शन को विश्व दर्शन सिद्ध करती है। आगे देखते हैं। आर्थिक विकास की रूपरेखा। उनकी मान्यता थी कि गांधीवादी सत्याग्रह तथा आर्थिक और राज राजनीतिक क्षेत्रों में विकेंद्रीकरण को अपनाए जाने की नीति के माध्यम से ही मार्क्सवाद के लक्ष्य को प्राप्त किया जा सकता है। डॉक्टर लोहिया इस बात को स्वीकार करते थे कि आर्थिक विकास और सामाजिक बुराइयों को दूर करने के लिए गांधीवादी दर्शन से बढ़कर अन्य कोई तकनीक नहीं है। महात्मा गांधी की तरह डॉक्टर लोहिया भी बड़ी बड़ी मशीनें लगाने के विरुद्ध थे। इस सत्य को जीवन में प्रतिष्ठित करने के लिए मर्यादा, अमर्यादा तथा सीमा असीमा का ध्यान रखा रखना होगा। मार्क्सवाद भौतिक उत्पादन और संतुष्टि तो प्रदान कर सकता है, किंतु आध्यात्मिक शांति नहीं। भौतिक संतुष्टि समाजवाद का एकमात्र लक्ष्य नहीं है। आगे देखते हैं।
विशेषाधिकार वाले शोषक वर्ग का वर्गीकरण ये निम्नलिखित रूप से करते हैं। विशेषाधिकार वाला वर्ग पहला संपत्ति के आधार पर, दूसरा जाति के आधार पर, तीसरा भाषा के आधार पर। वर्गों का गठन, पहला नौकरशाह अधिकारी, दूसरा उच्च मध्यम वर्ग, तीसरा निम्न मध्यम वर्ग, चौथा सर्वहारा वर्ग। समाज में व्याप्त विसंगतियों को समझने के पश्चात डॉक्टर लोहिया ने इन विसंगतियों को दूर करने के लिए कुछ नीतियों का प्रतिपादन किया, जो है जाति नीति, भूमि नीति, अन्न नीति, आय नीति, मूल्य नीति, राष्ट्रीय श्रम नीति, भाषा नीति। अब हम इनकी सप्तक्रांति पर एक दृष्टि डाल देते हैं। डॉक्टर लोहिया ने सात क्रांतियों की अवधारणा इस रूप में प्रस्तुत की है। पहला, नर नारी की समानता के लिए। दूसरा, रंग भेद के कारण राजकीय, आर्थिक तथा वैचारिक असमानता के विरुद्ध। तीसरा, संसारगत जन्म जाति प्रथा के विरुद्ध तथा पिछड़े वर्गों का को विशेष अवसर प्रदान करने के लिए। चौथा, पर्दे की गुलामी के खिलाफ स्वतंत्रता तथा विश्व लोक राज्य के लिए। पांचवा, व्यक्तिगत पूंजी संबंधी विषमताओं के विरुद्ध तथा आर्थिक समानता के लिए। छठा, निजी जीवन में अनाधिकार आवश्यक हस्तक्षेप के विरुद्ध तथा लोकतंत्रीय पद्धति के लिए। सातवां, अस्त्र शास्त्रों के विरुद्ध तथा सत्याग्रह के लिए। डॉक्टर लोहिया के शब्दों में, आज संसार में बड़े बड़े आंदोलनों और क्रांति का युग है। इनको समझना उतना ही ज़रूरी है कि हम हम संसार की उन्नति में अपना हिस्सा बटाएं, इसलिए कि हमें आज़ादी की लड़ाई लड़ने में मदद मिले। आगे देखते हैं। विश्ववादी व्यक्तित्व। डॉक्टर लोहिया एक विश्ववादी व्यक्तित्व संपन्न व्यक्ति थे। वे अंतर्राष्ट्रीय एकता पर बल देते थे, राष्ट्रवाद के भी पक्षधर थे। वे विश्व एकता के अधिवक्ता थे। उन्होंने अपनी एक अंग्रेजी पुस्तक में लिखा है, शुद्ध रूप में अंतर्राष्ट्रवाद तब तक उत्पन्न नहीं हो सकता जब तक कि उसके समर्थक इस तथ्य को अनुभव नहीं करते कि विदेश नीतियों का वर्तमान संघर्ष सभ्यताओं का संघर्ष है और जिसके जिसके ऊपर विजय विश्व के मस्तिष्कों को एक करके प्राप्त की जा सकती है। इतिहास बोध। डॉक्टर लोहिया के इतिहास विषयक विचार अरस्तु के सिद्धांत से समानता रखते हैं। उन्होंने मार्क्स के आर्थिक विवेचन के सिद्धांत को अस्वीकार कर दिया है। इतना ही नहीं, इन्होंने हीगलवादी दृष्टिकोण को भी स्वीकार नहीं किया। डॉक्टर लोहिया ने इतिहास के संबंध में अपने विचारों का प्रसार अपनी कृति व्हील्स ऑफ हिस्ट्री में किया है। आगे देखते हैं।
इसी प्रकार इन्होंने कोणार्क, नालंदा, अजंता, एलोरा आदि में अंकित मूर्तियों और भिन्न भित्ति चित्रों में एक दिव्य प्रतिमा के दर्शन किए हैं।